गेहूं रभी के फसल है जिसके बुवाई अक्टूबर से दिसंबर तक की जाती है तथा फसल की कटाई फरवरी से मई तक की जाती है जिन किस्मों की अवधी 135 से 140 दिन है उनको नवंबर की प्रथम पकवाड़े में तथा जो किस्में पकने में 120 दिन का समय लेती है उन्हें 15 से 30 नमबर तक बोना चाहिए निचली जमीन में दोनुवन में जहां की धान की कटाई के बाद अधिक पानी जमा रहता है एवं इस इस्तिति में धेहूं की पिछाद बुवाई किसान भाई करते हैं देहूं की पिछाद बुवाई का समय 20 दिसंबर से लेके जनवरी अंतिम 31 दिसंबर तक उत्तम माना जाता है इस बीच में यदि कुछ अनुशंसित किसमें है जो सिंची तवस्था में पिछाद बुवाई गेहूं की बुवाई के लिए अनुशंसित है यदि उन सब प्रभेदों को लगाएं तो पिछाद बुवाई में किसान भाई अच्छा अच्छान रखें कि वैसी किसमें जिनकी वुवाई समय पर की जाती है उनका चुनाव कते ही ना करें पिछाद गेहों की खेती के लिए क्रिशिवज्यानिक ही पंद्रा तिरसट के एक्ष्यानवी 07 HD 107 HUW 234 जैसी किसमों की अनुसंच्या करते हैं बिलम की बुवाई के लिए जो अनुसंसित किसमें है उसी को प्रियोक करें उसमें जो अच्छी अच्छी वेराइटी है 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 के 9107 और है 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 इस तरह कुछ अनुसंसित किसमें हैं जिसको आप पिछाई में एच्छाद गेहों के लिए ज्यादा उप्यूक्त हैं तो इनी सब किसमों को आप लगाएं पिछाद गेहों के लिए यदि आप बिना जो समय से बुवाई वाले गेहों को लगा देंगे तो उसमें पैदावार कम होगी गेहों के अच्छे अंकुरन के लिए दो तीन गहरी जुताईकर मिटी को भुर भुरी बना ले ध्यान रही की खेत में नमी बरकरार हो जुताई के करम में पांच टन गोबर की सड़ी हुई खात खेत में प्रती हेक् गेहों में बPP2 त्यार में चाहिए वहारत में लख भगा आदेशेत्र में गीहों की खेटी अंसिंच दशाब की जाती है प्रयाप सिचाई की सुविधा उपलब्ध होने पर गेहु में चार से छे सिचाई देना स्रेश कर होता है यह सिचाई 20-20 दिनों के अंतराल में किया जाना चाहिए जब दूसरी सिचाई आपना चाहिए जब भाली निकलने के वाद और तीसरा जो है जब दूद भरने लगता है यह समय यह सजिसान भाली को चीर को सिचाई है तो पहला जाय। पुर में कर दोरा में ब सक्राव निकल inclut वह समय तीसरा बाली निकलते समय दें और चोफा बाली में दूद बरते समय दें तो इस प्रकार यदी आपको सिचाई करें यदू आपको सिचाई की मात्रा सिचाई आप दे सकते हैं तो आप लिए 20-20 दिन के अंतराल पड़ दें गीहों में क्रिशन नील, बथुआ, हिरन खुरी, जंगली गाजर जैसी चौड़ी पत्ती वाले खर्पतवार पोशक तत्वों की आपूर्ती को प्रभावित करते हैं, इसके लिए समय समय पर निकाई गुड़ाई करें पहले तो निकाई गुड़ाई करते हैं, लेकिन अब निकाई गुड़ाई करना समस्या है, वो ज़्यादा समय लगता है, और मने की ज़्यादा ये लगता है, तो रासायनिक का प्रियोग करते हैं, ज़्यादा तर रभी सीजन में जो है, वो चौड़ी पत्ती वाले घास का प्रकोब ज्यादा होता है तो उसके लिए 24D जो है वो मतलब की वो एक से सावा लीटर परती है टेयर की दर से 700 से 800 लीटर पानी में घोल करके बुआई के 30 दिन बाद जो है खेत में छिड़काव करने पर खर्पतवार दियंतित हो जाते हैं विभिन क्रिशिक रियाओं एवं विज्यानिकों की सलहा के अनुरूप प्रभीदों का चुनाव और खर्पतवार नियंत्रण कर विलम सी गिहों की बुआई कर भी अच्छी उपच प्राप्त कर सकते हैं